हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 10th physics का एक बहुत ही important chapter, that is refraction of light at plane surface. तो Refraction of light जो है वो आपके पास दो पार्ट्स में है। पहला हम प्लेन सरफेस के बारे में पढ़ेंगे कि प्लेन सरफेस में रिफ्रैक्शन कैसे होता है लाइट का, और दूसरा चैप्टर जो है उसमें हम स्फेरिकल सरफेसेस में Refraction of light के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, refraction of light at plane surface. तो प्लेन सरफेस का मीनिंग तो आप ऑलरेडी जानते हो। अब हम Refraction of light समझते हैं। तो आपको याद होगा आपने क्लास नाइन्थ में एक फिनोमिनन पढ़ा था, that is reflection. तो रिफ्लेक्शन आपको ध्यान होगा, रिफ्लेक्शन के बाद हम क्लास 10th में एक नया फिनोमिनन पढ़ने वाले हैं, that is refraction. तो दोनों फिनोमिनन अलग-अलग है, कुछ बेसिक टर्म्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपको कोई डाउट है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है किसी भी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जो कि हम रिफ्रैक्शन या रिफ्लेक्शन में पढ़ते हैं, जैसे हम नॉर्मल की बात करते हैं या फिर incident ray, angle of incidence, angle of refraction, इन चीज़ों की हम बात करते हैं, तो इनके बारे में आपको ऑलरेडी पता होना चाहिए। अगर आपको पता नहीं है तो आप क्लास नाइन्थ के वीडियोस देख सकते हो। क्लास नाइन्थ में जो हमने रिफ्लेक्शन पढ़ा था उसके वीडियोस देख सकते हो, उससे आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो आज हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि what is the refraction of light. Refraction of light होता क्या है? तो Refraction of light है क्या? Basically it is the phenomenon, और you can say it is the bending of light when it travels from one medium to another. Whenever light travels from one medium to another, मान लेते हैं लाइट क्या है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल कर रही है। ओके, तो जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो इसका पाथ जो होता है वो चेंज हो जाती है, अपने पाथ से डेविएट हो जाती है। और इसी डेविएशन को, इसी बेंडिंग को, क्योंकि ये लाइट रे सीधी नहीं जाती है, एक मीडियम वन है और ये मीडियम टू है, तो जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो ये अपने पाथ से क्या हो जाती है, डेविएट हो जाती है, बेंड हो जाती है। तो जाना इसको ऐसे चाहिए था और जा ये ऐसी रही है। तो इसी बेंडिंग ऑफ लाइट को हम क्या कहते हैं, इसी बेंडिंग ऑफ लाइट को हम कहते हैं Refraction of light. तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि Refraction of light का मीनिंग क्या है, what is the refraction of light. तो Refraction of light कुछ नहीं है, जब भी लाइट, ध्यान रखिए, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो ये अपने पाथ से बेंड हो जाती है, ये अपने पाथ से डेविएट हो जाती है, और इसी फिनोमिनन को हम क्या कहते हैं, Refraction of light कहते हैं। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि Refraction of light का मीनिंग क्या होता है। अब आपको एक चीज का ध्यान रखना है, जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो आपको ऑलरेडी पता है इस लाइट रे को हम क्या कहते हैं, इंसिडेंट रे। इस रे को हम क्या कहते हैं? इंसिडेंट रे। और इस लाइट को हम क्या कहते हैं? Refracted ray. This is refracted ray. तो रिफ्लेक्शन तो क्या होता है कि बाउंस हो जाती है उसी मीडियम में वापस, तो उसको रिफ्लेक्शन कह देते थे हम। और अगर वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आ जाती है, तो अगर लाइट रे इससे टकरा के वापस चली जा रही है तो ये क्या हुआ? रिफ्लेक्शन हुआ, जो कि आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था। लेकिन एक मीडियम से, अब वो डिपेंड करता है कि किस तरीके का मीडियम है, इस मीडियम में रिफ्लेक्शन नहीं हो सकता। लेकिन अगर लाइट रे क्या होगी, इसके अंदर से पास हो जाए, मींस इस मीडियम से दूसरे मीडियम में चले जाए, एयर से दूसरे मीडियम में चले जाए, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाए, जैसे वाटर में लाइट रे चली जाती है एयर से, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, उस फिनोमेनन को हम कहते हैं रिफ्रैक्शन। तो ये रे जो होगी that is refracted रे। आपको पता है ये नॉर्मल होता है, ये परपेंडिकुलर जो होता है, ये हो गया आपका पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ये आपको ऑलरेडी पता है, और ये हो गया आपका नॉर्मल। तो नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है इसको हम कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, जिसको आप आई से डिनोट करते हो। और नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में जो एंगल बनता है इसको हम आर से डिनोट करते हैं, इसको हम कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो जैसे angle of incidence, angle of reflection होता था, सेम वैसे angle of incidence, angle of refraction होगा। पिछली बार हमने रिफ्लेक्शन पढ़ा था, इस बार हम रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं कि जब लाइट रे डेंस मीडियम से या रेयर मीडियम से पास होती है डेंस मीडियम में तो क्या होता है। तो एक चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि अगर जो मीडियम वन है, आप देख सकते हो मीडियम वन है, अगर ये मीडियम कैसा है, रेयर मीडियम है, ऑप्टिकली रेयर मीडियम है, और मीडियम टू जो है वो डेंस मीडियम है, तो जब भी लाइट रे रेयर मीडियम से डेंस मीडियम में पास होती है, लाइट रे कहां से किधर को आ रही है, इधर से जा रही है और ये डेंस मीडियम में जा रही है, तो ध्यान रखिए हमेशा लाइट रे जो बेंड होगी that will bend towards the normal. आप देख सकते हो लाइट रे ऐसे जानी चाहिए, उधर नॉर्मल है तो ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाती है लाइट रे। कब? जब डेंस मीडियम में जाती है रेयर मीडियम से, रेयर से डेंस में जा रही है तो टुवर्ड्स the normal ये क्या हो जाएगी, बेंड हो जाएगी, यानी कि इसमें जो रिफ्लेक्शन होगा किस तरफ होगा, टुवर्ड्स the normal. लेकिन यही प्रोसेस उल्टा हो जाता है अगर आप लाइट रे को पास करोगे कहां से कहां, एक डेंस मीडियम से एक रेयर मीडियम में। तो अगर आप डेंस मीडियम से पास कर रहे हो रेयर मीडियम में लाइट रे को, तो ये हो गई आपकी इंसिडेंट रे, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, और ये लाइट रे ऐसे जाने के बजाय ये किधर जाती है, it will go away from the normal, it will bend away from the normal. तो रेयर मीडियम में जाती है तो सीधी जानी चाहिए थी ऐसे, सीधी जाने की बजाय किधर चली जाती है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल. तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया और ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया। तो सीधे नहीं जाती है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाती है। तो बेंडिंग तो होती है लाइट की, लेकिन किस तरफ होगी वो डिपेंड करता है किस चीज पे, कि लाइट रे रेयर मीडियम से डेंस मीडियम में जा रही है या फिर डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में जा रही है। अब रेयर मीडियम जैसे क्या है, एयर जो है हमारा वो रेयर मीडियम हो गया, वाटर जो है उससे ज्यादा डेंस मीडियम होता है। तो अगर लाइट रे एग्जाम्पल दे रहा हूं आप लोगों को कि अगर लाइट रे कहां से कहां जाती है, अगर लाइट रे जैसे एयर से वाटर में जा रही है, मतलब रेयर टू डेंस जा रही है, तो किस तरफ बेंड होगी ये, नॉर्मल की तरफ बेंड। लेकिन अगर उल्टा हो रहा है, मतलब ये कहां से कहां जा रही है, अगर ये जा रही है अगर वाटर से एयर की तरफ या फिर ग्लास से एयर की तरफ, ग्लास भी क्या होता है, एक डेंस मीडियम होता है एज कंपेयर टू एयर, तो इसमें जो रिफ्रैक्शन होगा वो किस तरफ होगा, अवे फ्रॉम the normal. तो आपको हमेशा इस चीज का ध्यान रखना है। तो I hope कि आपको ये Refraction of light समझ में आ गया होगा और रिफ्रैक्शन किस तरीके से होता है, किस तरीके से लाइट रे जो होती है उसमें बेंड होता है वो लाइट रे, वो आपको पता होना चाहिए। तो ये है पहला टॉपिक आपका Refraction of light. अब हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे, that is laws of refraction. जैसे आपने last year laws of reflection पढ़ा था, उसी तरीके से इस साल आप पढ़ोगे Laws of Refraction. दो लॉ हुआ करते थे रिफ्लेक्शन के भी, उसी तरीके से रिफ्रैक्शन के भी दो ही लॉ हैं। तो दो लॉ आपको ध्यान रखना है। जैसे पहला लॉ था रिफ्लेक्शन में, रिफ्रैक्शन में भी एक लॉ सेम है, that is the incident ray, the normal and the refracted ray lie on the same plane. तो ये आपको ध्यान रखना है। वहां पे रिफ्रैक्टेड रे की जगह रिफ्लेक्टेड रे होती थी, वहां पे रिफ्लेक्शन होता था तो वो रिफ्लेक्टेड रे होती थी। तो पहला लॉ आपको ध्यान रखना है कि जो इंसिडेंट रे होती है, नॉर्मल होता है और रिफ्लेक्टेड रे होती है, ये क्या होती है, ये तीनों के तीनों सेम प्लेन में लाई करते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर इंसिडेंट रे और जो नॉर्मल है वो इस प्लेन में है तो रिफ्लेक्टेड रे इस प्लेन से बाहर आ गई, ऐसा कुछ नहीं हो सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो ये तीनों के तीनों हमेशा क्या करेंगे, सेम प्लेन पे लाई करेंगे। एंगल ऑफ जो आपके पास इंसिडेंट रे है, ये नॉर्मल हो गया और ये रिफ्लेक्टेड रे हो गया, तीनों के तीनों हमेशा सेम प्लेन पे लाई करेंगे। तो इसका आपको ध्यान रखना है। The second thing, दूसरा लॉ जो है आपके पास, तो जो रेशियो होता है, the ratio of sine of angle of incidence, that is आप कह सकते हो साइन आई, आई के angle of incidence to the sine of angle of refraction is always constant. ये हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो इस चीज को ध्यान रखेंगे आप। ये जो सेकंड लॉ है that is the ratio, किस चीज का ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction. तो ये हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। मतलब sine i to the sine r का जो रेशियो होता है, sine i by sine r, वो हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो ये हो गया आपका सेकंड लॉ। इसको हम एक और नाम से जानते हैं, that is known as Snell's law. ध्यान रखिए, स्नेल्स लॉ भी पूछा जाता है कि स्नेल्स लॉ होता क्या है, तो ये यही कहता है कि जो sine i by sine r का जो रेशियो होता है that is always constant. तो ये है हमारा स्नेल्स लॉ। और ये किसमें है, दो लॉ में से जो Laws of Refraction है, इन दो लॉज में से एक लॉ है स्नेल्स लॉ। तो इसका आपको ध्यान रखना है। थर्ड इसके अलावा देखिए Laws of Refraction में आपको बहुत सारी चीजें पता होनी चाहिए। तो जो sine i by sine r होती है, तो अब देखिए होता क्या है कि अगर हम वैक्यूम की बात करें, मींस वैक्यूम से कोई भी लाइट ट्रेवल करती है किसी मीडियम में, तो होता क्या है कि वैक्यूम से ट्रेवल करेगी तो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा बाय एंगल ऑफ Refraction का जो रेशियो होगा, means sine i by sine r का जो रेशियो होगा, sine i by sine r का जो रेशियो होगा दैट इज ऑलवेज कांस्टेंट। तो और इसको हम डिनोट करते हैं म्यू से, म्यू यानी कि इस टर्म को हम कहते हैं Refractive index. ध्यान रखिए इस टर्म को हम कहते हैं Refractive index. तो ये हो गया आपका Refractive index. तो देखिए Refractive index को म्यू से हम डिनोट करते हैं और म्यू की डेफिनेशन, म्यू और क्या होता है, म्यू की डेफिनेशन हम एक और चीज से डिनोट कर सकते हैं इसको, दैट इज द, ध्यान रखिए that is speed of light in vacuum, speed of light in vacuum divided by speed of light in the medium. इसका आपको याद ध्यान रखना है, speed of light in vacuum by speed of light in a medium. तो किसी भी मीडियम में जो Speed of Light है, ओके, उससे आप speed of light in vacuum को डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, Refractive index मिलेगा। और यूनिट क्या होगी Refractive index की, आप देख सकते हो ऑब्वियसली कुछ भी नहीं, कोई यूनिट नहीं होगी यहाँ पे Refractive index की, स्पीड से स्पीड आपकी कैंसिल हो जाएगी। तो that is speed of light in vacuum by speed of light in a medium. और Speed of Light in vacuum आपको ऑलरेडी पता है, that is three into ten raised power eight metre per second. तो दिस इज अप्रोक्सीमेटली, लगभग कितनी होती है ये, अप्रोक्सीमेटली होती है three into ten raised power eight metre per second. Vacuum में जो स्पीड होती है लाइट की वो होती है ten raised power three into ten raised power eight metre per second. लेकिन जब लाइट जो है वो वैक्यूम से किसी मीडियम में ट्रेवल करती है, जब वैक्यूम से किसी मीडियम में जाती है तो उससे उसकी स्पीड पे क्या फर्क पड़ता है, उससे उसकी स्पीड कम हो जाती है। तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो ये हो गया आपका Refractive index. ओके, तो Laws of Refraction आपको पता होना चाहिए और Refractive index का आपको पता होना चाहिए कि Refractive index होता क्या है। तो जो Refractive index होता है आप कह सकते हो that is speed of light in vacuum by speed of light in a medium. Okay, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हम बात करेंगे अब speed of light in different media, different medium में जो स्पीड होती है लाइट की वो अलग-अलग हो सकती है। It depends on the optical density. Optical density जितना ज्यादा डेंस मीडियम होगा लाइट की स्पीड उतनी कम होती जाएगी। ओके, तो आप इसको कुछ इस तरीके से समझ सकते हो, वैसे ऐसा है नहीं, तो आप इसको कुछ इस तरीके से समझ सकते हो कि जैसे आप किसी ट्रैफिक में चल रहे हो तो अगर ट्रैफिक बहुत ज्यादा होता है तो आपकी स्पीड जो होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। बहुत ज्यादा डेंस हो जाता है अगर ट्रैफिक तो आपकी स्पीड क्या हो जाती है, कम हो जाती है। उसी तरीके से अगर ट्रैफिक रेयर है, मींस बहुत कम गाड़ियां हैं, तो आपकी स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ये कुछ इसी तरीके से है कि ऑप्टिकल डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी लाइट की, लाइट की स्पीड उस पर्टिकुलर मीडियम में क्या होती जाएगी, उतनी कम होती जाएगी। तो इसका आपको ध्यान रखना है।
कि डेंस जितना ज्यादा होगा मीडियम, Speed of Light उतनी कम होती जाएगी। जैसे अगर हम बात करें वैक्यूम की, तो वैक्यूम में तो कुछ भी नहीं होता है, तो Speed of Light वैक्यूम में सबसे ज्यादा होती है, that is approximately equal to three into ten raise power eight metre per second. उसी तरीके से हम किसी मीडियम में अगर बात करें Speed of Light की, जैसे फॉर एग्जाम्पल एयर, तो एयर में भी क्योंकि एयर बहुत रेयर मीडियम होता है, इसमें लगभग ना के बराबर चीजें होती हैं, तो एयर में भी कोई खास इंपैक्ट पड़ता नहीं है Speed of Light की, लगभग सेम ही रहती है जितनी वैक्यूम में रहती है। और अगर हम किसी और मीडियम में बात करें, जैसे अगर लाइट वाटर में ट्रेवल करती है तो वाटर का जो ऑप्टिकल डेंसिटी होती है वो काफी ज्यादा होती है एज कंपेयर टू एयर, तो वाटर में Speed of Light क्या हो जाती है, बहुत कम हो जाती है। उससे भी ज्यादा डेंसिटी किसकी होती है, ऑप्टिकल डेंसिटी किसकी होती है, ग्लास की, तो ग्लास में स्पीड क्या हो जाएगी, और भी कम हो जाएगी। तो I hope कि आपको ये चीज पता चल गई होगी कि जो Speed of Light होती है वो अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग होती है। अब हम जब Refractive Index की बात करते हैं तो ये तो होता है, इसको हम एब्सोल्यूट Refractive Index भी कहते हैं। तो सिंपल अगर हम Refractive Index की बात करते हैं कि Refractive Index ऑफ एयर या फिर Refractive Index ऑफ वाटर या फिर Refractive Index ऑफ जो ग्लास है, किसी भी मीडियम की आप Refractive Index की बात करते हो तो that is equal to speed of light in vacuum by speed of light in that medium. But generally जो ये Refractive Index होता है ये होता है रिलेटिव, मतलब जब हम Refractive Index की बात करते हैं तो हम एक मीडियम का Refractive Index पता करने की कोशिश करते हैं विद रिस्पेक्ट टू अदर। जब रिस्पेक्ट टू अदर नहीं बोला जाता है तो हम क्या मान लेते हैं, किसके साथ कंपेयर करते हैं, speed of light in vacuum के साथ। लेकिन अगर हम किसी दूसरे मीडियम के साथ कंपेयर करते हैं तो उसको हम डिनोट करते हैं म्यू, यहाँ पे लिखते हैं हम टू और यहाँ पे लिखते हैं वन, that is, इसको हम कैसे लिखते हैं, that is refractive index of medium two with respect to medium one. तो ध्यान रखिए म्यू वन टू, इसका मतलब क्या हुआ, refractive index of medium two with respect to one. तो ये कितना हो जाएगा, ध्यान रखिए speed of light, speed of light कहां पे, in medium one, first medium में, in medium one by speed of light in medium two, speed of light in medium two. तो ये चीज ध्यान रखिए कि जो ये रेशियो होता है speed of light in medium one by speed of light in medium two, इसको हम कहेंगे refractive index of medium two, second medium का refractive index with respect to first medium. तो जिसका Refractive Index कैलकुलेट कर रहे हो उसको डिनोमिनेटर में रखेंगे और जिसके रिस्पेक्ट में कैलकुलेट कर रहे हो उसको हम कहां रखेंगे, न्यूमरेटर में रखेंगे। तो इसका आपको ध्यान रखना है कि जिसका हम Refractive Index कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं उसको डिनोमिनेटर में और जिसकी रिस्पेक्ट में कर रहे हैं उसको हम रखेंगे न्यूमरेटर में। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि Refractive Index का मतलब क्या हुआ, refractive index of one medium with respect to another medium, इसका मीनिंग क्या हुआ। Now relationship between refractive index and speed of light. तो चलिए आप समझ सकते हो यहां से Refractive Index और Speed of Light के बीच में रिलेशन देख लेते हैं। तो आप समझ सकते हो यहां से देखिए, तो Speed of Light, ये मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, speed of light in medium, speed of light in a medium is equal to क्या हो जाएगा, is equal to speed of light in vacuum, इसको इधर डिवाइड कर दीजिए, म्यू को इधर डिवाइड कर दीजिए, तो speed of light in medium उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये उधर चला गया, तो that is speed of light vacuum divided by mu. तो ये क्या हो गया, that is speed of light in a medium. मतलब किसी भी मीडियम में जो लाइट की स्पीड होती है वो डिपेंड करती है Refractive index, इंडेक्स की वैल्यू Speed of light की वैल्यू उतनी कम होगी। तो आप देख सकते हो ना डिनोमिनेटर में, तो म्यू की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी तो इसकी value speed of light in a medium that is equal to speed of light in vacuum divided by mu. तो म्यू की वैल्यू, म्यू यानी कि Refractive index उस पर्टिकुलर मीडियम का, तो Refractive index की वैल्यू जितनी ज्यादा हो रही है speed of light in the medium उतनी कम होगी। तो आपको रिलेशनशिप पता चल गई होगी कि किसी भी मीडियम में जो लाइट की स्पीड होती है और उस मीडियम का जो Refractive index होता है, इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है। जितना ज्यादा Refractive index होगा किसी मीडियम का, इसका मतलब उस मीडियम में लाइट की स्पीड उतनी कम होगी। तो I hope कि आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी कि speed of light in a medium और दूसरा क्या है Refractive index, इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप क्या है। नाउ अब आपको कुछ चीजें और ध्यान में रखनी है कि जब एक मीडियम से लाइट दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो किन किन चीजों पे फर्क पड़ता है, किन किन चीजों पे फर्क नहीं पड़ता है और क्या क्या होता है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब भी लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो एक कंडीशन देखते हैं हम कि Refraction मींस बेंडिंग जो होती है लाइट की वो कौन सी कंडीशन में नहीं होगी, राइट। कि जब लाइट रे मींस एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल कर रही है तो जो Refraction होता है वो कौन कौन सी कंडीशन में नहीं होगा, कि कौन सी कंडीशन में लाइट बिना बेंड हुए एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल कर लेगी। तो दो कंडीशंस का आपको ध्यान रखना है। पहला कंडीशन जब होगी when angle of incidence is equal to zero degree. तो अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है आपका जीरो डिग्री है, यानी जीरो डिग्री कब होगा, जब नॉर्मली लाइट रे फॉल करेगी, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होगा वो इंसिडेंट रे कुछ ऐसे फॉल करेगी, सरफेस के नॉर्मल फॉल करेगी, तो उस कंडीशन में एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगर ध्यान रखिए, अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो हुआ, यानी कि लाइट रे इंसिडेंट एंगल जो है वो जीरो है, यानी कि जो इंसिडेंट रे है वो नॉर्मली जा रही है, तो रिफ्रैक्टेड रे जो होगी वो इस तरीके से चली जाएगी, रिफ्रैक्टेड रे सीधी जाएगी बिना डेविएट हुए। तो पहली कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन ये है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर जीरो हुआ तो उस कंडीशन में आपको Refraction देखने को नहीं मिलेगा। हाउएवर एक चीज ध्यान रखिए, स्पीड ऑफ फर्क जरूर पड़ेगा कि अगर आप रेयर मीडियम से डेंस मीडियम में जा रहे हो तो Speed of Light कम जरूर हो जाएगी। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे आप देख सकते हो अगर म्यू की वैल्यू, म्यू की वैल्यू क्या हुई, वन हुई, तो क्या हो जाएगा, speed of light in the medium. आप यहाँ पे देख सकते हो अगर म्यू वन टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, तो इसका मतलब आप उसको उधर डिवाइड करोगे तो speed of light in medium one is equal to speed of light in medium two. तो उस केस में स्पीड सेम रहेगी और बिना रिफ्रैक्ट हुए लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करेगी। कब? जब Refractive index जो है मीडियम का वन होगा, दूसरे मीडियम का जो Refractive index होगा with respect to first medium वो क्या होगा, वन होगा। तो इसका आपको ध्यान रखना है कि कौन सी कंडीशन में लाइट रे बिना डेविएट हुए चली जाएगी, बिना रिफ्रैक्शन के चली जाएगी। तो I hope कि आपको ये चीज भी पता चल गई होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है, तो यहाँ पे इन चीजों का आपको ध्यान रखना है, सब चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं अभी। तो जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो हम कह सकते हैं म्यू टू जो होता है one, mu one two that is speed of light in medium one by speed of light in medium two, ये सेकंड मीडियम का Refractive index है with respect to first medium. तो अब एक काम करते हैं हम कि जो म्यू टू होगा, mu two is equal to क्या हो जाएगा, म्यू टू, म्यू टू यानी कि refractive index of medium two, okay, mu two यानी कि refractive index of medium two, तो क्या हो जाएगा, that is speed of light. चलो तो एक काम करते हैं हम, आ, हम जरा डिनोट कर लेते हैं ताकि मुझे बहुत लेंदी नहीं लिखना पड़े। तो मान लेते हैं जो सी है, सी होती है speed of light in vacuum, C को हम क्या मान लेते हैं, speed of light in vacuum, okay. और we one, we one हम मान लेते हैं speed of light in medium one, first medium में, और सेकंड मीडियम में जो Speed of Light है, speed of light in medium two, उसको हम we to मान लेते हैं, ओके। Now mu one की अगर हम बात करें, mu one means refractive index of medium one, तो क्या हो जाएगा, that is speed of light in vacuum, refractive index का फॉर्मूला लगाइए, that is speed of light in vacuum, that is C, C से हम डिनोट करते हैं, डिवाइडेड बाय इन मीडियम, तो that is. उसी तरीके से अगर हम म्यू टू की बात करें, म्यू टू की बात करें तो यहाँ पे देखिए इसको हम किससे डिनोट कर सकते थे, we one और इसको we to, यानी कि जो म्यू वन टू की वैल्यू होती है mu one two equal to क्या होता है, V one by V two, इसका आपको ध्यान रखना है। तो अगर हम बात करें म्यू वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी बाई we one, और म्यू टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, C by V two. Now अब यहाँ पे ध्यान से देखिए कि अगर मैं डिवाइड करूं किसको किससे, mu two by mu one, mu two by mu one equal to कितना हो जाएगा, that is equal to C by V two divided by C by V one. तो we one ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, सी से सी कैंसिल हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, mu two by mu one is equal to V one by V two. और we one by we to जो था that is speed of light in medium one by speed of light in medium two, that is refractive index of medium two with respect to medium one. तो मीडियम टू का जो Refractive index है that is with respect to medium one वो क्या है, V one by V two होता है। तो आप इसको V one by V two को मैं यहाँ पे लिख लेता हूं कि जो Refractive Index जो होगा मीडियम वन का मीडियम टू का, तो इसको हम क्या कह सकते हैं, that is mu one two. किस चीज से डिनोट करते हैं हम इसको, म्यू वन टू से। तो इसको हम mu two by mu one, तो इस चीज का आप ध्यान रखिए कि mu two by mu one यानी कि refractive index of medium two with respect to vacuum by refractive index of medium one with respect to vacuum. तो सेकंड मीडियम का refractive index by first medium का refractive index with is equal to क्या होता है, refractive index of medium second with respect to medium first. तो I hope कि आपको ये रिलेशनशिप समझ में आ गई होगी। चलिए अब कुछ हम फैक्टर्स की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी चीजें जब आपकी लाइट रे जो होती है वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो कौन-कौन सी चीजें चेंज होती हैं, कौन-कौन सी चीजें चेंज नहीं होती हैं। ओके, तो ध्यान रखिए जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो एक चीज पे फर्क पड़ता है, that is speed of light. वो हमेशा उस पर फर्क पड़ेगा अगर ऑप्टिकल डेंसिटी यानी कि Refractive इंडेक्सेस दोनों मीडियम के अलग-अलग हैं तो। अगर सेकंड मीडियम का, देखिए मैंने आपको क्या बताया था, जिसका Refractive Index जितना ज्यादा होगा उसमें Speed of Light उतनी कम होगी। तो फर्स्ट से अगर सेकंड में ट्रेवल कर रही है लाइट रे और सेकंड में जो है सेकंड का Refractive Index ज्यादा है तो इसका मतलब क्या हुआ, सेकंड का Refractive Index ज्यादा है तो सेकंड में Speed of Light क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और अगर फर्स्ट का ज्यादा है तो और सेकंड का Refractive Index उससे कम है तो speed of light ray increase हो जाएगी जब फर्स्ट से सेकंड मीडियम में वो ट्रेवल करेगी। ओके, then तो ध्यान रखिए Speed of Light पे हमेशा फर्क पड़ेगा, Speed of Light चेंज हो जाएगी। दूसरी चीज जो चेंज होगी that is the wavelength of the light, wavelength change हो जाती है। और एक चीज जो कभी भी चेंज नहीं होती है that is the frequency of the light. Frequency जो है लाइट की वो कभी भी चेंज नहीं होती है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि लाइट की फ्रीक्वेंसी, चाहे लाइट रे किसी भी मीडियम से किसी मीडियम में ट्रेवल कर रही हो, पे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क किस चीज पे पड़ता है, वेवलेंथ पे। नाउ पिछले वेव्स के लिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था, that is speed of the light, that is c, speed equal to क्या होता है, न्यू इंटू लैम्डा। तो ये आप लोगों ने लास्ट ईयर पढ़ा था न्यू। ध्यान रखिए सी इक्वल टू क्या है, Speed of Light, या आप v कह सकते हो किसी मीडियम में, तो v, v equal to क्या होता है, speed of light in a medium, right, in a medium. और अगर मैं c की बात करूं तो c क्या हो जाएगा, c equal to speed of light in vacuum. Okay, now nu क्या हो गया, nu equal to frequency of light, जो कि कभी भी चेंज नहीं होती है। और लैम्डा, लैम्डा इक्वल टू क्या हो जाएगा, lambda equal to wavelength of light. Lambda क्या है, वेवलेंथ ऑफ लाइट, कहां पे, वो भी इन वैक्यूम, वैक्यूम में जो वेवलेंथ होगी लाइट की। Now lambda dash मान लेते हैं कि लैम्डा डैश इक्वल टू क्या है, लैम्डा डैश, यहाँ पे v की जगह मैं c लिख रहा हूं, लैम्डा डैश इक्वल टू क्या है, wavelength of light in medium. किसी मीडियम में जो वेवलेंथ है लाइट की वो लैम्डा डैश है। तो मैंने आपको एक चीज बताया कि एक चीज है जो कभी भी चेंज नहीं होती है, that is the value of nu, frequency कभी भी चेंज नहीं होती है। तो अगर मान लेते हैं v equal to क्या है, speed of light in medium, उस मीडियम में जो स्पीड है लाइट की, speed of light in medium, medium में जो है लाइट की स्पीड वो क्या है, v है। तो आप कह सकते हो कि जो c equal to nu lambda आपने पढ़ा था, तो आप क्या कह सकते हो, v equal to nu into lambda की जगह इस समय वेवलेंथ कितनी है, लैम्डा डैश हो जाएगी। अब एक काम करते हैं, c by we, तो c by we जरा डिवाइड कीजिए, c by v equal to क्या हो जाएगा, लैम्डा बाय लैम्डा डैश। और c by we आपको पता है speed of light in vacuum by speed of light in medium, that is denoted by mu, यानी कि जो Refractive index होता है मीडियम का। तो आप कह सकते हो इसको म्यू, तो you can say mu equal to lambda by lambda dash, और lambda dash is equal to, यहां से लैम्डा डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा, लैम्डा डैश इक्वल टू हो जाएगा आपका लैम्डा बाय म्यू। तो यहां से जो आप देख सकते हो वेवलेंथ होगी लाइट की, वेवलेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जब भी लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो लाइट की वेवलेंथ क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और ये आप यहाँ पे देख सकते हो उसका रिजल्ट। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि वेवलेंथ पे क्या फर्क पड़ता है। तो Refractive index ध्यान रखिए, जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, स्पेशली वैक्यूम से जब किसी मीडियम में ट्रेवल करते हैं तो आपको पता है किसी भी मीडियम का जो Refractive index होगा वो वन से ज्यादा होगा। तो म्यू की वैल्यू जो होगी वो वन से ज्यादा ही होगी। तो इसीलिए लैम्डा डैश की वैल्यू हमेशा लैम्डा से कम होती है। जो लैम्डा यानी कि जो वेवलेंथ है लाइट की, कहाँ, वैक्यूम में, उससे हमेशा कम होगी। और अगर लैम्डा को आप किसी मीडियम वन में मान रहे हैं और लैम्डा टू मीडियम टू में मान रहे हैं, तो फिर डिपेंड करेगा म्यू की वैल्यू पे कि म्यू की वैल्यू जो है, Refractive index जो है सेकंड मीडियम का फर्स्ट मीडियम की कंपैरिजन में ज्यादा है या कम है। तो अगर उसकी वैल्यू वन से कम आती है, म्यू म्यू वन टू जिसको आप कहते हो, अगर वन से कम वैल्यू आती है तो इसका मतलब वेवलेंथ इंक्रीज होगी, और अगर वन से ज्यादा आती है तो वेवलेंथ डिक्रीज होगी। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आपके पास आता है इसके बाद कि फैक्टर्स, कौन से फैक्टर्स हैं जो Refractive index को अफेक्ट करती हैं, यानी कि कौन-कौन सी चीजों का, कौन-कौन से फैक्टर्स का Refractive index पे असर पड़ता है कि किन चीजों को हम चेंज करें तो Refractive index भी चेंज हो जाएगा। तो चलो समझने की कोशिश करते हैं। कुछ फैक्टर्स हैं जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो इनमें से जो फैक्टर्स, ध्यान रखिए, factors affecting the refractive index, तो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो Refractive index को अफेक्ट करते हैं। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि जो Refractive index में डायरेक्ट म्यू लिख लेता हूं यहाँ पे, तो Refractive index को कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने सबसे पहले बोला that is nature of the medium, जो मीडियम है वो किस तरीके है, नेचर ऑफ मीडियम। तो मैंने आपको बताया था कि मीडियम पे डिपेंड करता है Refractive index जो है वो मीडियम पे डिपेंड करता है कि किस तरीके का वो मीडियम है। जितनी ज्यादा ऑप्टिकल डेंसिटी होगी मीडियम की, उतना ही ज्यादा उसका Refractive index होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया एयर का Refractive index ऑलमोस्ट वन के आसपास होता है। क्यों? क्योंकि एयर क्या है, बहुत डेंसिटी, ऑप्टिकल डेंसिटी इसकी बहुत कम है, तो ऑलमोस्ट वन के लगभग होता है। लेकिन अगर हम बात करें जैसे वाटर की, तो वाटर की ऑप्टिकल डेंसिटी थोड़ा ज्यादा होती है तो इसका जो Refractive Index होता है वो काफी ज्यादा होता है एज कंपेयर टू एयर, तो 1.33 के आसपास होता है लगभग। उसी तरीके से अगर हम ग्लास की बात करें तो ग्लास की ऑप्टिकल डेंसिटी उससे भी ज्यादा होती है, तो इसकी वजह से जो इसका Refractive Index होगा और ज्यादा होगा। और इसकी वजह से Speed of Light पे क्या फर्क पड़ेगा, मैंने आपको बताया था Speed of Light पे क्या फर्क पड़ेगा कि अगर Refractive Index ज्यादा होगा तो Speed of Light क्या होगी, कम होती जाएगी। तो वाटर में Speed of Light कम होगी, ग्लास में अगर पास होगी Speed of Light तो और कम हो जाएगी। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। तो पहली चीज जो Refractive Index को अफेक्ट करती है that is nature of medium, और Speed of Light पे भी सेम फर्क पड़ेगा। ओके, Refractive Index जितना ज्यादा हुआ यानी कि Speed of Light उतनी कम होगी, तो इसका ध्यान रखिए आप। दूसरी चीज, दूसरी चीज मैंने क्या कही, दूसरी चीज जो होती है that is wavelength of the light, wavelength of light. तो इसमें ध्यान रखिए वेवलेंथ ऑफ लाइट, और कहीं पे आपको कलर ऑफ लाइट भी लिखा होगा, दोनों सेम चीज है। अब आप सोचो कि कलर और वेवलेंथ सेम कैसे हो गई। देखिए कलर ऑफ लाइट जो होता है वो डिपेंड करता है वेवलेंथ पे। फॉर एग्जाम्पल अगर 4000 के आसपास वेवलेंथ होती है तो उसका कलर होता है वॉयलेट, 7500 के आसपास जो एंगस्ट्रॉम के आसपास जो वेवलेंथ होती है तो उसका जो कलर होता है वो होता है रेड। तो इसका आप ध्यान रखोगे कि वेवलेंथ बोला है या कलर बोला है, तो कलर जो होता है लाइट का वो वेवलेंथ पे ही डिपेंड करता है। मतलब पर्टिकुलर रेंज होती है, आपको पता है जो विजिबल रेज होती हैं, विबिग्योर आपने पढ़ा होगा, तो वो लगभग 3800 से लेके 7500 एंगस्ट्रॉम के बीच में होती हैं। तो इसी बीच में सारे जो कलर्स होते हैं वो आपको दिखाई देते हैं। तो जो वेवलेंथ होती है वेवलेंथ पे ही डिपेंड करता है क्या, that is the colour of the light. तो आपको कहीं पे वेवलेंथ लिखा होगा, कहीं पे कलर लिखा होगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो देखिए वेवलेंथ पे कैसे डिपेंड करता है, ध्यान रखिए जो वॉयलेट होती है, आपको मैंने बताया विबग्योर जो आप पढ़ते हो, तो ध्यान रखिए जो आपका विबग्योर होता है, तो वॉयलेट से जब हम रेड की तरफ जाते हैं तो Refractive Index की बात करें तो Refractive Index वॉयलेट का क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है, और Refractive Index जो होता है किसका, कम होता है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, सबसे ज्यादा वॉयलेट का और धीरे धीरे कम होता रहेगा, और रेड का Refractive Index क्या होता है, सबसे कम होता है। और जिसका Refractive Index जितना कम होगा उसमें बेंडिंग भी उतनी कम होगी, तो बेंड भी लाइट रे उतनी कम होगी, और दूसरी चीज Speed of Light क्या होगी, उतनी ज्यादा होगी। तो इसका मतलब जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो जो रेड की वेवलेंथ होती है, रेड पे क्या फर्क पड़ता है कि रेड की स्पीड क्या होती है, ज्यादा होती है, और जो वॉयलेट रे होती है उसकी स्पीड क्या होती है, कम होती है। क्यों? क्योंकि Refractive Index जो होता है वॉयलेट का ज्यादा होता है एज कंपेयर टू रेड। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि किस चीज पे डिपेंड करता है। अच्छा, एक और चीज है, एक और फैक्टर है जिस चीज पे डिपेंड कर सकती है Refractive Index और जो आपका Speed of Light है, that is the temperature. तो आपको पता है कि टेम्परेचर अगर आप बढ़ाओगे तो डेंसिटी क्या होती जाती है मीडियम की, वो कम होती जाती है, और डेंसिटी कम होती जाएगी तो उसकी वजह से Refractive Index क्या हो जाएगा, वो भी कम हो जाएगा, और Refractive Index कम होगा तो आपकी Speed of Light बढ़ जाएगी। तो जैसे जैसे आप एक मीडियम से जब दूसरे मीडियम में ट्रेवल करते हो, टेम्परेचर पे क्या फर्क पड़ता है टेम्परेचर से, कि जो टेम्परेचर अगर इंक्रीज करने की कोशिश करोगे आप तो टेम्परेचर इंक्रीज करने से ऑप्टिकल डेंसिटी उसकी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, और ऑप्टिकल डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी तो Speed of Light बढ़ जाएगी। तो जब भी आप एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करते हो तो ध्यान रखिए तीसरी चीज, एक और चीज है टेम्परेचर। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिन पे डिपेंड करता है क्या, Refractive Index या फिर Speed of Light. तो I hope कि आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट lecture में हम कुछ और topics डिस्कस करेंगे, that is principle of reversibility of path of light, उसके साथ साथ refraction of light through a rectangular glass block, और तीसरी चीज multiple images on the thick plane glass plate और अ थिक प्लेन मिरर। तो ये जो topics हैं इसको हम नेक्स्ट lecture में डिस्कस करेंगे। This is all in this lecture. अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे कमेंट्स में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you very much.